तो प्रेंट्स आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले कुछ आप से रिक्वर्स करना चाहूंगा कुछ चीजों को आप लोग ध्यान से सुनेगा कि सबसे पहले चीज यह है कि आप लोग जितने भी नए व्यूवस हैं हमारे चैनल को अगर आप लोग देख रहे हैं अगर को अच्छा लग रहा है तो प्लीज सबसे पहले तो आप लोग सब्सक्राइब कर लें सब्सक्राइब करने के बाद आपका वगल में ब्लैल आइकन है उसको प्रेस कर लें ताकि आपको जो भी नौटिफिकेशन होगी जो भी वीडियो से अप्लोड करेंगे आपको टाइम हैं अपने दोस्तों के ब satisfies में शेयर करें आपने शेयर का रहा हैं हमाने चेनल के बारे में और मैकमकू अपने दोस्तों से सब्सक्राइब करें अपके जो ओर क्रूम से ए फेडियोप पे यह उस्ज्ज पर आपके दोस्तों को लिकांके प्रियूश अहें कि उत्吸शा करने जिसमें आप लोग हमको देख सकते हैं और हम लोग आपको face to face बढ़ाएंगे जिसमें कि हम लोगों ये भी प्लान किया कि safe for safe आपका engineering नहीं होगा safe for safe आपके school नहीं होगा इसमें आपके competitive के भी होंगे competitive के साथ colleges में आपके commerce line भी आपका include होगा, मतलब education से related हर topic को हर part को तो हम लोग आपको भी चांस देंगे तो उसके लिए हम बस ये चाहेँगे कि आप थोड़ा सा हमें सपोर्ट करें तो आपका सपोर्ट बस यह है कि आप मैकसिम शेर करें जिससे that हमला चैनल गुरौ करें, हमार चैनल गुरौ करेंगा तो भी और आपको भी हो सकता है आपके लिए भी कुछ करेंगे और बहुत के लिए लूग आपके लिए भी ऑपनिंग निकालेंगे तो चलिएा sih आज के लोग अजो टॉपिक है इस टॉपिक पर हम लोग आजाते हैं तोपिक किया है आपका मॉच्व जो कि आपका composite बार हमारा question चल रहा था अपर topic चल रहा है जिसमें कि हम लोगे number of numericals किये हैं आज जो हम लोग कोशन करना थुछ से different है उस question को हम लोग देखते हैं कि कैसा solution होगा और किस type का question है और किस type से पूछा जाता है तो चलिए हम लोग question ले ले लेते हैं लोग उसे प्रेंट से figure देख सकते हैं figure को आपको समझें कोशिश करिए पहले चीज तो है कि figure क्या है कैसा है उसको समझेंगे तो आपको question बहुत easy हो जाएगा सबस्ब्स पहली चीज जो है आपका देखेंगे कि दो steel आपका rod है यह आपके steel rod है और यह आपका copper rod है तो steel rod की जो की हाइट है 2 मेटर और copper rod की हाइट है आपकी 1.5 मेटर तो यहां पर कहीं न कहीं आपका जो लेंथ है equal नहीं है तीनों का ठीक है तो अब इसमें क्या करना है उसके करेंगे according हम लोग जो solution किस तरीके से करेंगे वह हम लोग देखेंगे आगे चलगे और दूसरा चीज दिया है कि यह जो है आपका 50 kN का लोड जो है यहां पर अपलाईए अब आगे देख लेते कि सब का diameter जो है आपका 20 mm का diameter दिया हुआ हुआ है इस दिया हुआ है जो कि स्टील का आपका मोडलोस अप्लास्टिसिटी है 200 जीपीए इसी दिया हुआ है 120 जीपी अगे इसको जीपीए को कंवर्ट करेंगे तो आपका हो जाएगा 10 to the power 3 और भी मल्टिप्लाई हो जाएगा Newton परेम स्कॉर में करने के लिए तो आप कोश्चन में क्या बोले है find stresses in each wire सारे wire में आपको क्या निकालना है emphasizing stresses निकलने की सिग्मा-S भी निकालना है और सिग्मा-C भी निकालना है तो नहीं सबसे पहले मने क्या है तो सबसे पहले काम क्या है तो सबसे पहले हम दो area निकाल लिए हैए area of steel तो area of steel के लिए आम भूख आ करना पड़ेगा कुछ नहीं देखिए दो steel का rod है तो आपका 2 in 2 हो जाएगा pi by 4 20 का square तो इसका value आ रहा है वो है 628.32 mm square तो यह होगे area of steel आप दूसरा area of copper निकाल लेते हैं तो यह हो जाएगा pi by 4 20 का square 314.16 mm square तो यह देख सकते हैं कि आपका steel का और copper का area हमारा निकल चुक है तो अब यह हो गया अब इसके बाद हम लोगों कुछ चीज़े समझ लिए कि जरूवत है चोज की चीज़ मैं आपको समझा रहा हूँ उसके ध्यान से देखिएगा तो हम लोगोंने composite का एक case पढ़ा था composite का concept पढ़े थे तो concept में वहाँ पे एक चीज़ मैंने बताया था कि आपका जो condition है और कैसे follow हो रहा है जहां समझेगा ठीक है तो यहां पे हम लोग कुछ concept की बात कर रहे है तो concept आप समझेगा क्या है और कैसा है तो पहले चीज़ यह है कि जो P होता था P1 प्लस P2 जो force है आपका P1 प्लस P2 जैसा अगर मालने से दो object है कोई ठीक है तो object है आपका यह मालने से कि दो object है कोई ठीक है एक object आपका मालने से कि यह है और एक object आपका यह है मालने से ठीक है तो यह दो object है तो यह दोनों object आपका यह ऐसा है इस पे लोड अप्लाई हो तो यह क्या होता था कि P1 प्लस P2 is equal to total P होता था ठीक है दूसरे चीज़ हम लोग यह भी चीज़ जानते थे कि डल L1 is equal to L2 होता है ठीक है क्योंकि आपका deformation जो होगा equal होगा क्योंकि दोनों equally आपका set किया हुआ है ठीक है अपका L1 upon A1 E1 और equal to P2 L2 upon A2 E2 यह formula होता है इसका ठीक है अगर इसको formula को थोगा सा और ध्यान से देखा जाए तो देखे यहाँ पे क्या है length आपका क्या है equal है यहाँ पे क्या है length equal है तो length equal है इसका मतलब L1 is equal to L2 तो यह हो गया equal हो गया तो यह क्या हो गया P1L upon A1 E1 ठीक है A1 E1 is equal to P2L A2 E2 यहाणिकि L जो है term यहाँ से क्या हो जा रहा है cancel हो जा रहा है यहां पर क्या ज़र है cancel हो जा रहा है ठीक है तो यहां से क्या बन रहा है हमारा यह बन रहा है आपका P1 upon A1 यादि कि sigma 1 upon E1 is equal to P2 upon A2 मतलब sigma 2 upon E2 तो यह कौन से condition के लिए इसको ध्यांस देखिए जब आपका जो length है वो आपका क्या होगा length जो है equal है तब का है length जो है आपका equal है condition ध्यांस समझेगा यहां पर जो है length जो है आपका equal है तब आपका यह condition है मगर अभी जो आज का question है जो आज का topic हम लोग कर रहे हैं उसमें length तो तो जब length equal नहीं है तो यानि कि L जो है आपका equal नहीं है मतलब L1 और L2 रहेगा L1 और L2 रहेगा तो इसके लिए हमारा formula क्या बनेगा तो formula तो देखिए ध्यांस देखिए वही रहेगा formula क्या रहेगा P1 L1 equal to P2 L2 upon E1 A1 upon A2 E2 तो अगर इसको हमनों convert करें तो ध्यांस देखिए P1 upon A1 मतलब होगे sigma 1 L1 upon E1 is equal to P2 upon A2 क्या जाएगा आपका sigma 2 E2 L2 तो यहां में यह चीज जो देख रहे हैं यह आपका जो formula है यह formula कब है जब आपका length जो है unequal है तो अभी हमारे पस case क्या है unequal क्या है ठीक है अच्छा यह जो P1 upon A1 को P upon A को हम लोग sigma लिखते हैं इसलिए हम लोगों ने यहाँ पर क्या किया है P1 upon A को क्या लिखते हैं sigma 1 P1 upon A2 क्या लिखते हैं sigma 2 लिखते हैं इस चीज़को देखते हैं तो हमारा अभी length unequal है तो length unequal है तो हमारा formula यह apply होगा जो कि हम लोग नॉर्मली यह apply करते थे याद होगा आपको यह apply करते थे तो यह क्या है equal case में apply करते यह क्या है un equal case में apply करेंगे तो un equal के कारण हम लोग को यह use करना पड़ेगा तो चलिए formula लगा लगा लेते हैं और solve करते हैं तो हमारा formula क्या होगा sigma 1 L1 upon E1 equal to sigma 2 upon E2 into L2 लेकिन यहाँ पर हमारा क्या होगा sigma S Ls upon E1 क्योंकि हमारे यहाँ पर term दिया हुआ है steel और copper दिया हुआ है तो इसी के term पर बात करेंगे sigma C EC into Lc ठीक है तो यहाँ से हम लोग value निकालते हैं solve करते हैं ठीक है तो sigma C S किता दिया है तो sigma S हम लोग आपका निकालना है ठीक है sigma S कितना है तो LS length of steel किता था तो वो था आपका 2 meter तो इसको MMA convert करें तो 2000 हो गया ES किता दिया था तो वो दिया था 200 into 10.3 सेम बात करें sigma C into Lc जो दिया था 1.5 meter यहने कि 1500 हो जाएगा upon EC जो है आपका 120 into 10.3 हो जाएगा तो अब हम लोग इसको solve कर लेते हैं थोड़ा सा तो solve करेंगे तो यह क्या आपका जो होगा सिगमा S जो है सिगमा S इसको क्यों आजाएगा 200 into 10.3 upon 2000 into 1500 upon 120 into 10.3 into सिगमा C तो यहां से सिगमा S जो है सिगमा C के term में आ जाएगा तो उसको solve कर लेते हैं हम लोग तो यहां पर value हो जाएगा 1.25 सिगमा C तो आपका 1.25 सिगमा C आचुका है तो अब हम लोग क्या हो जाएगा आपका जो value है वो सिगमा S जो है सिगमा C के term में आ चुका है तो अब इसको further हम लोग इसको आगे solve करते हैं तो आगे solve करेंगे इसको तो फॉर्मला जो होता है हमारा फॉर्मला क्या होगा पी इपॉल टू सिगमा S A S प्लस सिगमा C A C है तो सिगमा S A S क्या हो जाएगा तो सिगमा S हमारा जो है वो आपका 1.25 1.25 सिगमा C into A S क्या है हमारा तो एरिया ओफ जो स्टील है वो आया था 328 सॉरी 628 यह आपका डबल हुआ है तो 628 628.32 प्लस सिगमा C क्या होगा वो तो उसी टम में रहेगा सिगमा C into आपका एरिया ओफ आपका कॉपर जो है आपका क्या है 314.16 तो यहां से P का जो वैल्यू था वो किता था आपका तो P हमको दिया था 50 ठीक है तो 50 का 50 into 10.3 तो यहां से हम लोग सिगमा C की वैल्यू निकाल लेते हैं अगर किसी भी स्टूदेंट्स को को दिखात होता है कि कैसे हम लोग को यह सॉल करना एक्वेशन आपका कल्कुलेटर में तो प्लीस हमारे कल्कुलेटर वाले प्लेलिस्ट में जाएं वहां पे आपको पूरे सिस्टम बताया गया किस तरीके से सॉल करते हैं कल्कुलेटर में कैसे पूर्ट करते हैं तो चलिए मैं इसको सॉल कर लेता हूँ तो वैल्यू हमारी सिग्मा सी के जो आ रही है वो है 45.47 न्यूटन पर अमेम स्क्वेर न्यूटन पर अमेम स्क्वेर तो यहां से आपका सिग्मा सी हमको अप्टेंट होगा है नेक्स निकाल लेते हमनों सिग्मा सी के बाद सिग्मा से क्या है तो सिग्मा एस इप्टेंट से मल्टिप्लाई कर लेते हैं 45.47 को तो यहां से हम लोग इसको multiply करके value निकाल लेते हैं तो 45.47 into 1.25 तो value आप मरी आहार ही है वो है 56.84 56.84 Newton per mm2 तो हम लोग को जो question में आपकी value पूछी गई थी आपका question पूछा गया था find the stresses in each wire तो ध्यांस दिख सकते हैं कि आपका copper में भी और steel में भी आपका obtained हो चुका है यह थोगा से different type question क्यों था क्योंकि इसमें जो आपका जो length था दोनों ही जो material है उसका length differ था ठीक है तो इस type से आपको question solve करना है बस थोड़ा सा logic यहां यहां पर change यही था कि length unequal होने करण यहां पर दोनों length आपका आ रहा है और यहां पर equal होने करण दोनों length आपको क्या हो जा रहा है आपस में cancel हो जा रहा है तो यह था अच्छा वीडियो thank you for watching and please keep watching our videos till the end and have a बखस्तर आप्वद पलिग यहां आपको क्या जा में चाहता है ड्मेस्ट आपको कर रहाँ यहां जा अपको क्या वंच घटे टाहालाज के दू़गावाज्यों में इसक्वेवाद यहां जापको झाल झाल